Hello dear students, today I'm going to teach you chapter 2 uh, Fun with Numbers. Maths NCERT book का चैप्टर सेकंड है फन विथ नंबर्स। तो आज हम लोग पेज नंबर पेज नंबर आपका है थर्टीन। चलिए देखिए, इसमें कुछ बच्चे हैं जिन्होंने टैमराइंड सीड्स यानी कि इमली का सीड्स कलेक्ट किए हैं कुछ बच्चे मिलकर, ठीक है। विकी विकी ने क्या बोला, I think I have collected 42 seeds. Vicky ने कितने सीड्स कलेक्ट किए हैं, 42 सीड्स। और राधिका राधिका 24 सीड्स पिक की है, ठीक है। गौरी 47 सीड्स पिक की है, सुनील 38 सीड्स पिक किए हैं और यहाँ पे इंदिरा के पास 54 सीड्स हैं, ठीक है। और आपके बुक में क्वेश्चन दे रखा है, कुछ क्वेश्चंस है इसके regarding. Question number first is who collected the most seed, किसने सबसे ज़्यादा सीड्स कलेक्ट किया है। तो इन सभी के हेल्प से हम इस क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो देखिए सबसे ज़्यादा किसने सीड्स कलेक्ट किया है, यहाँ 54 सीड्स है, किसने कलेक्ट किया है, इंदिरा ने। So we will write Indira, ठीक है। इस तरह से आप अपने बुक में फिल करोगे। Now second question, Sunil will collect Sunil will collect blanks more seeds to be equal to Vicky. अब देखिए सुनील और विकी का सीड्स को कंपेयर कीजिए। सुनील का कितना है, 42 है, सॉरी विकी का 42 है और सुनील का 38 है। अब सुनील को कितने और सीड्स कलेक्ट करने की ज़रूरत है विकी के इक्वल करने के लिए, तो विकी का कितना है, टोटल 42 है, ठीक है। और सुनील ने कितने कलेक्ट किए हैं, थर्टी एट। तो हम क्या करेंगे इसके लिए 42 माइनस थर्टी एट, क्या आएगा answer, 42 minus thirty eight is four। तो सुनील को कितने और सीड्स कलेक्ट करने की ज़रूरत है, four. So we will write four, ठीक है। Third question, if Radhika gets six more seeds she will have, अगर राधिका सिक्स और सीड्स को कलेक्ट करती है, ठीक है, तो राधिका के पास कितने सीड्स हो जाएंगे टोटल, मीन्स मोर गिवन है ना, यहाँ पे मोर है, इट मीन्स हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे। राधिका ने कितना सीड्स कलेक्ट किया है, देखिए राधिका ने 24 सीड्स कलेक्ट किया है, ठीक है। सिक्स और कलेक्ट करेगी, सिक्स और कलेक्ट करेगी तो कितना हो जाएगा, 24 प्लस सिक्स क्या होगा, 30।
तो हम लोग क्या लिखेंगे? Thirty. Next question, how many children have more than forty seeds? कितने ऐसे चिल्ड्रन हैं जिनके पास फोर्टी से अधिक सीट्स है? तो देखिए फर्स्ट जो है विकी, सेकंड गौरी और इंदिरा। तो थ्री ऐसे चिल्ड्रन हैं जिनके पास मोर देन फोर्टी सीट्स है। तो we will write three. Next question, blanks needs three more seats to have fifty. तो थ्री किनको और थ्री मोर सीट्स की ज़रूरत है फिफ्टी कंप्लीट करने के लिए? तो गौरी को। और भी कोई है? नहीं। तो हम क्या लिखेंगे? Gauri. Last, Sunil has two seats less than forty. Sunil के पास कितने सीट्स हैं? लेस देन फोर्टी से टू लेस है, फोर्टी से टू लेस है, यानी कि थर्टी एट है, ठीक है। और blanks has two seats more than forty, किनके पास फोर्टी से दो ज़्यादा, ठीक है, फोर्टी से दो ज़्यादा सीट्स है, तो वो कौन है? विकी। हम लोग क्या लिखेंगे? विकी। तो इस तरह से आपका पेज नंबर थर्टीन कंप्लीट होता है। Now move to next, now page number fourteen, dot game. ये एक गेम है बेटा, आपको सिंपली क्या करना है, आपको अपने पेरेंट्स के साथ ये डॉट गेम कंप्लीट करना है, ठीक है। आप क्या करोगे अपने पेरेंट्स के साथ, पहले आप क्या करोगे, इस तरह से कुछ भी आप एक शेप बना लोगे, ठीक है, सर्कल कर दोगे। अब आप अपने पेरेंट्स को गेस करने बोलोगे कि इसमें कितने डॉट है। तो इस तरह से आप इस गेम को अपने पेरेंट्स के साथ खेलोगे, ठीक है, क्योंकि अभी आपके फ्रेंड्स आपके साथ नहीं हैं, तो आप अपने पेरेंट्स के साथ करोगे। अब गेस करना है कि इस, इस सर्कल में, इस शेप में टोटल कितने डॉट है, तो one two three four five six seven eight nine, तो इस तरह से गेस करेंगे आपके पेरेंट्स। तो इस तरह से आपका पेज नंबर फोर्टीन कंप्लीट होता है। Now move to next page, page number fifteen. Now move to next page, page number fifteen, Dhoni century. यहाँ पे आप अपने बुक में देखोगे कुछ फिगर दे रखा है, वनडे मैच का है, किसके बीच हो रहा है? इंडिया और साउथ अफ्रीका के बीच गुवाहाटी में हो रहा है। इंडिया का बैटिंग फर्स्ट है और देखिए फिगर में दे रखा है, in Dhoni has 96 only ball, only one ball left. Dhoni का कितना रन हो चुका है?
96 और वन बॉल लेफ़्ट है। अब क्या फिर उसका सिक्स सेंचुरी कंप्लीट होने में सेंचुरी कंप्लीट होने में आ, कितना और लेफ़्ट रह गया है? तो सेंचुरी मीन्स क्या होता है? हंड्रेड। सेंचुरी मीन्स क्या? हंड्रेड। ठीक है? तो देखिए उसके बाद सिक्स रन उसके और हो गए। ठीक है? सिक्स और हो गए टोटल कितना हो गया? बताइए। सिक्स और कंप्लीट किया तो टोटल वन हंड्रेड कितना हो जाएगा? वन हंड्रेड टू रन्स ठीक है? Now next question how many runs do this players need to complete a century अब इन चार प्लेयर्स जो है, आपके बुक में दे रखा है, इन चार प्लेयर्स को कितने और रन्स की ज़रूरत है सेंचुरी कंप्लीट करने के लिए? Okay next player first player first का स्कोर कितना है? 93 और इसको सेंचुरी कंप्लीट करने के लिए कितने रन्स की और ज़रूरत है? तो सेंचुरी मीन्स क्या होता है? 100 तो 100 माइनस ये जो स्कोर है 93 क्या आंसर होगा? 100 minus 93 is equal to क्या हो जाएगा? सेवन। सेवन और स्कोर की ज़रूरत है प्लेयर फ़र्स्ट को। Now player second, player second का कितना स्कोर है? 97 और सेंचुरी में 100 होते हैं तो 100 minus 97 is equal to क्या? Three. So we will write three. Player third 100 minus 89, result will be 11. Player 4, 100 minus 99, we get 1. तो इस तरह से हम पेज नंबर 15 को कंप्लीट करेंगे, ठीक है। Now move to next page. Now next page number 16, fill in the blanks. आपको इस तरह से गिवन रहेगा, नंबर फिगर्स में लिखे रहेंगे और आपको क्या करना है, वर्ड्स में लिखना है, या फिर वर्ड्स में लिखा रहेगा, फिगर में लिखना होगा, ठीक है। सपोज 99 लिखा हुआ है, 99, 99 को क्या पढ़ते हैं, 99, और वर्ड में क्या लिखे, इस तरह से N I N E T Y N I N E nine, ठीक है, इस तरह से लिखेंगे। नाउ नेक्स्ट यहाँ पे देखिए ब्लैंक्स गिवन है 102, इसको क्या पढ़ोगे, 102, तो यहाँ पे क्या लिखे, 102। इस बार देखिए 105 वर्ड्स में लिखा है, आपको फिगर में लिखना है, तो क्या लिखिएगा, 105, 105 लाइक दिस। 107 इसके लिए वर्ड्स में लिखेंगे 107, seven, one hundred eight. Figure में लिखना है 108। इस तरह से पेज नंबर 16 का total fill in the blanks आप कंप्लीट करोगे। Now move to next page, page number 17। Now next page, page number 17। Look here, top 10 scores in the cricket world cup. Cricket world cup का टॉप 10 स्कोर्स गिवन है आपके बुक में पेज नंबर 17 में। Here player A P J, A S, C K, D M, K S P, उनके स्कोर्स दे रखे हैं। एम डी 178, पी के, इस तरह से स्कोर्स गिवन है। अब इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस है आपके बुक में। C K just missed his century. Century means 100. How many runs, uh, did he need to make a century? इनको कितनी रन्स की आवश्यकता है सेंचुरी कंप्लीट करने के लिए? तो सी के का क्या है? 99। तो 99 इसका ऑलरेडी है, कितने रन्स की जरूरत है? 1, तो यहाँ पे 1 हो जाएगा। Now next, blanks and blanks scored almost equal runs. Means almost equal runs किनका है? तो यहाँ पे देखिए ए एस और सी के का, ठीक है, 99 और 100, या फिर ए पी जे और वी वी एस का, इन दोनों में से आप कोई भी लिख सकते हो। तो ए एस और सी के, ठीक है। Third question, blanks scored a complete century, no more, no less no more. वो कौन सा है प्लेयर जिसने, अ, कंप्लीट सेंचुरी बनाया है, ना ही कम ना ही ज़्यादा। तो कंप्लीट सेंचुरी ए एस ने बनाया है, तो क्या लिखेंगे? A S. नेक्स्ट है fourth, most runs scored by the batsman are. सबसे ज़्यादा किनके द्वारा रन कंप्लीट किया गया है? तो एम डी के द्वारा। So we will write M D, ठीक है। Now next question, now next question number 5, blanks and blanks have a difference of just one run between them. देखिए किन दो प्लेयर के बीच सिर्फ 1 का डिफरेंस है, 1 रन का डिफरेंस है। तो आप क्या लिख सकते हो यहाँ पे देखो ए एस और सी के 100 और 99, 1 का डिफरेंस है, या फिर ए पी जे और वी वी एस, इन दोनों के बीच भी 1 का डिफरेंस है। आप दोनों में से कोई भी लिख सकते हो, तो ए एस और सी के, आप ए पी जे भी लिख सकते हो और वी वी एस भी लिख सकते हो। Now next question number 6, blanks scored two more than one and half century. One and half century means One fifty. One and half century means क्या होता है? वन फिफ्टी, हंड्रेड प्लस फिफ्टी, ठीक है। और इससे टू मोर, ठीक है, one fifty two, it means one fifty two score जो है किन का है? तो के एस पी का। तो so we will write K S P, ठीक है। इस तरह से हमारा पेज नंबर सेवनटीन कंप्लीट होता है, ठीक है। Page number eighteen, counting in tens. हमें क्या करना है? टेन, टेंस में काउंट करना है। जैसे देखिए टेन, टेन के बाद क्या हो, टेन के बाद क्या होगा? यहाँ पे टेन जंप करेंगे, टेन प्लस टेन क्या होगा? ट्वेंटी होगा ना। तो टेन में टेन ऐड किए twenty, twenty plus ten thirty, thirty plus ten क्या होगा? Forty, forty plus ten fifty, fifty plus ten sixty, sixty plus ten seventy, then eighty, ninety. इस तरह से आपको कंप्लीट करना है। One hundred ten, one twenty, one thirty, one forty, one fifty, one sixty, one seventy, one eighty. इस तरह से आप काउंटिंग इन टेंस को कंप्लीट करोगे, ठीक है। ऐड करोगे हर एक नंबर में टेन ऐड करते जाओगे, ठीक है। Now next counting in fifties. इस बार क्या करना है हमें? फिफ्टी ऐड करना है। टू हंड्रेड है फर्स्ट नंबर, फिफ्टी ऐड किए टू हंड्रेड फिफ्टी, then क्या होगा? टू हंड्रेड फिफ्टी में ten add, sorry fifty add कर देंगे थ्री हंड्रेड, ठीक है। थ्री हंड्रेड फिफ्टी में फिफ्टी और ऐड करेंगे क्या मिलेगा? फोर हंड्रेड, then four fifty. इस तरह से कंप्लीट करेंगे। फाइव फिफ्टी है, फिफ्टी ऐड किए six hundred, seven hundred, seven hundred और यहाँ पे हो जाएगा एट हंड्रेड। इस तरह से हम काउंटिंग इन टेंस और फिफ्टीज़ को कंप्लीट करेंगे। टू और क्वेश्चन है उसे भी देखेंगे। Now next last two question, how far can you go like this. तो किसी भी नंबर को मतलब लास्ट कहाँ तक लिख सकते हैं, तो नंबर्स का कोई लिमिट नहीं है, ठीक है। बहुत अनलिमिटेड नंबर्स होते हैं, तो हम सिंपल क्या लिखेंगे, we can go on and on because there is no end of the of this numbers. ठीक है, इस तरह से आप अपने बुक में स्पेस है लिख दीजिएगा। Now next, next question, what is the biggest number that you can call out? तो इसका आंसर लिखेंगे, there is no biggest number number and hence we cannot call that numbers. ठीक है, इस तरह से आप अपने बुक में लिख लोगे। By this I have completed page number 13 to 19, third, uh, sorry, 13 to 18. Thank you students.